हेलो दोस्तों कैसे हैं आप मैं हुए इंदर पालो मेरे अपका स्वागत हैं आज इस वीडियो में आपको बता हूँ है कैसे आप जो हो कमर्स के डिफॉल्ड थ Sus को चेंज कर सकते हैं तो दोस्तों चलिए चलते हम अपनी website के admin panel में तो जैसे कि मैं आपनी website के admin panel में आ चुका हूँ यहाँ पर दोस्तों आपको बताना चाहूँगा यह features इनेबल करने के लिए आपको आपकी website पर एक plugin इंस्टॉल करनी होगी प्लगिन है Custom Order Status for WooCommerce यह plugin आपको यहाँ से डाउनलोड करनी होगी इसकी link आपको जो है नीचे description में मिल जाएगे तो यह plugin डाउनलोड होने के बाद आपकी website पर आपको इंस्टॉल करनी है तो जैसे कि मैं plugin section पर यहाँ पर क्लिक करता हूँ और इंस्टॉल नाव पर आपको क्लिक कर देना है तो जैसे कि दोसरो यह plugin गोप अस्टॉल हो चुकि है अभी ही curset करना है तो मैं यहाँ इस आप प्लगिन पर क्लिक करना है लेका यहाँ पर कुछ तो इसको आपको क्लिक करना है यहाँ पर नीचे देख सकते हैं कौन-कौन से डिफॉल्ट ओर स्टेटस होते हैं जैसे के दोस्तों जो है पैंडिंग पेमेंट है प्रोसेसिंग है ओन होल्ड है कंप्लेट है कैंसल और रिफंड है दोस्तों इसके लाबा आप अपने हिसाब से यहा पर यहाँ पर वाद है हैं के सापसे आप से color change कर सकते हैं आपको यहाँ पर add new custom status पर click कर देना है जैसे आप click करेंगे नीचे जो है custom status आ जाएगा order का तो दोस्तों जबी करना है यहाँ पर मैं मेरी डिटेल कर देता हूं और यहाँ पर मैं cash on delivery सेलेक्ट करके यह order process कर देता हूं तो जैसे कि दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा order जो है प्लेस हो चुका है अभी चलिए हम इस order का status चेंज करते हैं तो order status करने के लिए मैं फिर से अपनी website के dashboard में जाऊंगा यहाँ पर refresh करूँगा आप जैसे कि देख सकते हैं आप order आ चुका है जिसका status बता जा रहा Πरोसेसिंग्ड स्बम्स चेंज करेंगी तो चैंज करने के लिए आपको यहाँ पर स्टेटस पर जाना है और यहाँ पर जो भी स्टेस आपके और गोजिए पर अपने और यहां पर पर वीउ करना है तो दोस्तों जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं ओर्डर जो है करेंटली प्रेंटिंग स्टेट में दिखाया जा रहा है तो दुस्तों कुछ इस तरह से आप अपनी एफसाइट पर वीडियो पसंद आया होगा अकर आपको कुछ ही पूशना हो चाते हैं तो नीचे कमेंड मोक्स में उससे पूछ सकते हैं और दूसरे अगर आपने वारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिए वीडियो में हमेशा आपके लिए लाता रहता हूं तो आज के लिए इतना ही थैंक यूफर वाचिंग